दोस्तों, हम सभी को अच्छी से अच्छी और महंगी से महंगी गाड़ियों में बैठकर लेट नाइट ड्राइव्स पर निकलने का बहुत शौक है। और अगर आपको किसी आलीशान पार्टी में जाना हो तो limousine में उस जगह तक जाने का एक अलग ही क्रेज होता है। बड़े से बड़े सेलिब्रिटीज महंगी महंगी limousine से उतरकर रेड कारपेट पर चलते हुए आपने देखे ही होंगे। आज हम इन्हीं limousine के बारे में बात करने जा रहे हैं जिनकी कीमत दुनिया में सबसे ज्यादा है। तो चलिए ज्यादा वक्त ना गंवाते हुए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दुनिया की सबसे महंगी limousine का टाइटल Mercedes G63 armoured limousine को जाता है। इस गाड़ी को बनाने वाले Canadian armoured vehicle producer Incas है। इस limousine में हर चीज बुलेट प्रूफ है, अब चाहे वो विंडोज हो या फिर उसकी प्लेटिंग या फिर उसके टायर्स। ये गाड़ी काफी बड़ी है और इसके अंदर एक लग्जूरियस रियर कैबिन है जिसमें लेदर से बनी रिक्लाइनिंग सीट्स हैं और इन्हीं सीट्स के सामने एक 4K resolution का टीवी भी है जिसके साथ में कूल्ड बार भी शामिल है। इसी के साथ इसमें 5.5 लीटर V8 engine भी है जो इससे 563 हॉर्स पावर की ताकत देता है। अब आप इसकी ग्राउंड क्लियरेंस पर एक नजर डालिए। अब एक गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस इतनी ज्यादा होगी तो साफ सी बात है आप इसमें बैठकर कहीं भी आसानी से पहुंच सकते हैं, वो भी एक अलग ही स्टाइल के साथ। आप जानते हैं इसकी कीमत कितनी है, तो इस गाड़ी का बेस मॉडल $1,60,000 से शुरू होता है और अब भारतीय रुपए में इसकी कीमत देखें तो लगभग 1 करोड़ 29 लाख रुपीस की पड़ेगी। पर जैसे जैसे आप ऑप्शंस को बढ़ाते चले जाते हैं इसकी कीमत 1.2 मिलियन डॉलर तक पहुंच जाती है। अगर भारतीय रुपए में बात करें तो 9 करोड़ 80 लाख रुपए। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर आती है बोइंग 727 लिमो। इस गाड़ी को देखकर इसकी कीमत से पहले नजर आता है इसका अजीबोगरीब एक्सटीरियर डिजाइन। अगर आपको इसका डिजाइन पसंद आएगा तो डरिए मत, क्योंकि इस डिजाइन की गाड़ी चलना सड़कों पर लीगल है। अब बाहर से चाहे जैसी मर्जी दिखे, पर हकीकत में इस limousine के कॉन्सेप्ट पर काफी गहराई से सोचा गया है। हमने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि इसका इंटीरियर बेहद खूबसूरत और लग्जूरियस है। इसका इंटीरियर देखकर आपकी नजर इससे चाहकर भी नहीं हट पाएगी। इस गाड़ी का वेट 24,000 LBS है, यानी लगभग 11,000 किलोग्राम। अब इसके फीचर की बात करें तो इसमें एक वेल इक्विप्ड बार है, एक बड़ी स्क्रीन वाला TV, comfortable chair, ceiling mirrors. और अगर आप बाकी चीजों के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको खुद इसमें एक बार बैठकर देखना पड़ेगा। 50 लोगों को एक साथ ले जाने वाली इस गाड़ी को आप $1 मिलियन में खरीद सकते हैं, यानी कि भारतीय रुपयों में आप लगभग 8 करोड़ रुपए में इसको खरीद पाएंगे। अब तीसरे नंबर की बात करें तो सुल्तान की ब्रुनेई के सोने से चमकती हुई Rolls Royce His Majesty Hassanal Bolkiah की लैविश लाइफस्टाइल, उससे तो आप सभी वाकिफ भी हो चुके होंगे। इनकी सभी शानदार गाड़ियों की पर्सनल कलेक्शन में limousine की चमक अलग से दिखाई देती है। ये limousine 1990 Rolls Royce Silver Spur की मॉडिफाइड वर्जन है। ये गाड़ी 24 कैरेट गोल्ड से पूरी तरह से कवर्ड है। यहाँ तक कि इस गाड़ी के रिम्स भी प्योर गोल्ड से कवर्ड है। अब इसकी कीमत के बारे में बात करें तो ये गाड़ी $14 मिलियन की और भारतीय रुपयों में इसकी कीमत लगभग 114 करोड़ रुपए की है। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि गाड़ियों के बारे में बात हो रही है और वो रोल्स रॉयस का नाम ना लिया जाए। रोल्स रॉयस की फ्लैगशिप मॉडल की फैंटम को 30 इंच से एक्सटेंड किया गया है और इसी वजह से हमें limousine का एक लग्जरियस और सुप्रीम मॉडल देखने को मिला, जो कि पूरी दुनिया में अपने आप में एक है। Rolls Royce limousine Phantom VIP edition सिर्फ और सिर्फ लग्जरी एक्सपीरियंस के लिए बनाई गई है और स्टैंडर्ड एक्सपीरियंस से नीचे ये कभी आपको देगी भी नहीं। ये गाड़ी एक 21 फीट की चलती फिरती 5 स्टार होटल रूम है। इसमें interior LED lightning, luxury glassware और न जाने ऐसी कितनी और चीजें हैं। अगर आप इसके इंटीरियर सुनकर इतना खुश हो चुके हैं तो इसके इंजन के बारे में सुनकर आपकी खुशी में चार चांद लग जाएंगे दोस्तों। 6.8 लीटर 563 हॉर्स पावर V12 engine, जो कि 8 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन से कनेक्टेड है, आपको स्पीड से मुलाकात करवाएगा जो आपने आज तक फास्ट एंड फ्यूरियस मूवीज में देखी होगी। इस गाड़ी की कीमत लगभग 8.99 से 10.48 करोड़ है। इस गाड़ी के दो वेरिएंट्स हैं, 6749 cc BS6 और दूसरा सिंगल ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। अब आते हैं पांचवें नंबर पर और इस limousine को खरीदना हर बैटमैन फैन का एक सपना है। जी हाँ, हम किसी और limousine की नहीं बल्कि बैटमोबाइल की बात कर रहे हैं। 1989 बैटमैन मूवी के लिए टिम बर्टन की डिजाइन की गई ये बैटमोबाइल अब एक luxury limousine बदल चुकी है। 2012 में आई इस गाड़ी को बनाने वाला कोई और नहीं बल्कि एक बैटमैन के फैन ने बनाई है। इसमें कॉर्वेट का V8 jet engine लगा हुआ है और इसी के साथ इसमें बहुत से गैजेट्स भी शामिल हैं, जैसे कि missile launcher, rear bat wings, ejectable wheels. Original में जैसे सिर्फ एक ही इंसान के बैठने की जगह थी, इसमें कंफर्ट पर ज्यादा फोकस किया गया है। इस गाड़ी के अंदर काफी जगह है और ड्राइवर के लिए अलग से सीट दी गई है, जिसकी वजह से लोगों का limousine टाइप एक्सपीरियंस और भी बढ़ जाता है। अब इसकी कीमत के बारे में बात करें तो ये लगभग 34 करोड़ रुपए की है। इसी के साथ अब हम लिस्ट में आगे बढ़ते हैं और Mercedes Maybach S600 Pullman guard के बारे में बात करते हैं। इस limousine के भी दो वेरिएंट हैं। सबसे पहला आता है रेगुलर पुलमैन और दूसरा वेरिएंट है बॉम्ब प्रूफ गार्ड वर्जन, जिसकी कीमत आसमान की ऊंचाइयों को छू रही है। ये मॉडल सिर्फ प्रेस्टीजियस इंडिविजुअल्स के लिए बनते हैं, जैसे कि हेड्स ऑफ स्टेट या फिर हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। इसको बनाने का पर्पस एक टॉप नॉच लग्जरी और इंप्रेसिव परफॉर्मेंस एक्सपीरियंस देना था और इन सब के बीच इस बात का खासा ध्यान रखा गया था कि अंदर बैठे पैसेंजर्स की सेफ्टी किसी भी तरह से कॉम्प्रोमाइज ना हो। इस गाड़ी का इंजन ट्विन टर्बो V12 है, जो 523 हॉर्स पावर अपने अंदर छुपाए रखती है। ये सिर्फ 6.5 सेकेंड्स में 60 माइल्स पर आवर यानी कि 97 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार पर पहुंच सकती है। ये armoured luxury limo most expensive official limos में आती है। अब इसकी कीमत के बारे में बात करें तो ये 13 करोड़ के आसपास पहुंच जाती है। अब जिस limousine के बारे में बात करने जा रहे हैं वो ट्रक है या फिर एक limousine, इसका पता एक आम इंसान इतनी आसानी से तो नहीं लगा सकता। The midnight rider एक ट्रेडिशनल limousine के कॉन्सेप्ट को रिजेक्ट करती है और अपनी क्रिएटिविटी के साथ उसे अलग ही लेवल पर लेकर जाती है। इस limousine का वेट लगभग 23,000 किलोग्राम्स है और ये 416 स्क्वायर फीट के दायरे में फैली हुई है। इस गाड़ी के अंदर कई एरियाज हैं जो स्टेयर से एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है और इनमें से 3 तो सिर्फ लॉन्गर एरिया है जहां पर्सनल बार की जगह अलग से दे रखी है।
इस लिमो में आपको एक हॉस्टेस सर्व करती है और ड्रिंक्स बनाने का काम एक डेजिग्नेटेड बारटेंडर को दिया जाता है। इस लिमो में 435 हॉर्स पावर का इंजन है और इस गाड़ी की कीमत 20 करोड़ रुपए की है। हम इस लिस्ट के आखिरी 3 limousine पर पहुंच चुके हैं, तो चलिए अब इस काउंटडाउन को मेबैक 62S लैंडोलेट से शुरू करते हैं। इस limousine का कॉन्सेप्ट 2009 में मेबैक ने इंट्रोड्यूस किया था। मेबैक ऐसी गाड़ियों को प्रोड्यूस करने के लिए जाना जाता है जो बहुत बड़ी होती हैं और उसी के साथ साथ एक लग्जरियस एलिमेंट को होल्ड करके रखती हैं। और इस लिमो को बनाने में इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी है। मेबैक 62S लैंडोलेट limousine को कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है ताकि एक पर्सनल limousine की तरह लगे और ज्यादातर लोग जो इस गाड़ी को खरीदने वाले लोग ज्यादातर एम्बिशियस और एंथुसियास्टिक ही होते हैं। अगर आप चाहे तो पीछे की सीट पर आराम से बैठकर आप बैक साइड का ऊपर का एरिया खोलकर आराम से नीले आसमान को देखते हुए अपनी ड्रिंक्स को एंजॉय कर सकते हैं। इसके रियर कैबिन में गोल्ड स्पेकल्ड ग्रेनाइट है। अब इसके इंजन के बारे में बात करें तो 612 हॉर्स पावर V12 engine है, जिसकी वजह से आप हवा से बातें कर सकते हैं। जहां तक इसकी कीमत की बात रही तो आपको लगभग 11 करोड़ रुपए मिल सकती है। अब तक जितनी भी limousine के बारे में हमने बात करी है उनमें से एक दो को खरीदना अब तक आपका सपना यानी कि ड्रीम तो बन ही चुका होगा। इस लिस्ट में जो अगली limousine है उसके नाम में ड्रीम है। 80 के दशक में एक मशहूर कार कलेक्टर जे ऑरबर्ग ने एक काफी लंबी limousine बनाई, जिसको देखकर आप दो ही चीजें सोचेंगे, या तो इस लिमो को बनाना एक पागलपन है या फिर इससे बढ़िया चीज आपने शायद पहले कभी नहीं देखी। The American dream लगभग 100 फीट लंबी है और असल में 1970 कैडिलैक एल्डोराडो का एक हाईली मॉडिफाइड वर्जन है। इस गाड़ी में ज्यादा नहीं, सिर्फ 26 व्हील्स हैं, एक स्विमिंग पूल है और जो थोड़ी जगह बची है वहां पर एक हेलीकॉप्टर की लैंडिंग के लिए एक हेलीपैड भी बनाया गया है। अब इतनी बातें करने के बाद आप इसकी कीमत के बारे में भी जानना चाहेंगे तो हम आपको बता देते हैं कि भारतीय रुपए में आपको 32 करोड़ रुपए की पड़ेगी। इसी के साथ हम इस लिस्ट की आखिरी limousine पर पहुंच चुके हैं और वो है यूएस प्रेसिडेंशियल कैडिलैक limousine. ये वही कार है जिसमें बैठकर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट घूमते हैं। यूएस के इतिहास में से सबसे सिक्योर माना जाता है और इसी वजह से इसका नाम the beast रखा गया है। खैर, इस गाड़ी के बारे में अब तक ज्यादा डिटेल्स रिवील नहीं की गई हैं, लेकिन हम इतना जरूर कह सकते हैं कि एक इनपेनिट्रेबल फोर्ट्रेस है जिसमें 5 लीटर का एक डीजल इंजन है और इसकी एस्टिमेटेड वैल्यू 12 करोड़ रुपए है। तो ये थी दुनिया की सबसे महंगी limousine. अगर आपको कोई मौका मिले तो आप इन सभी में से कौन सी limousine को खरीदना पसंद करेंगे दोस्तों, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर का बटन दबाएं। बाकी जितने भी लोग इस चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब और बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।